हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम Active और Passive Voice की Exercise 8 solve करेंगे। यह exercise class 10th English excellent guide से ली गई है। तो देखिए इसमें क्या करना है, सेंटेंसेस को Passive Voice में convert करना है। पहला सेंटेंस देखिए, I shall have completed the work by tomorrow. तो इसमें देखिए जो सेंटेंस हैं ये हैं Future perfect tense में। तो देखिए शैल हैव का क्या होता है, शैल हैव बीन और विल हैव का विल हैव बीन, लेकिन कर्ता के अनुसार ये चेंज हो जाते हैं। देखिए जैसे इसमें ये आई सब्जेक्ट है, शैल हैव ये सहायक क्रिया और कंप्लीटेड ये मुख्य क्रिया है, तो ये कर्ता हो गया, ये क्रिया और ये हो गया कर्म। तो देखिए कर्म यानी कि ऑब्जेक्ट, इसको सब्जेक्ट बना देंगे द वर्क। आई के अनुसार शैल हैव लगा था, लेकिन वर्क के अनुसार क्या हो जाएगा, विल, विल हैव। आई और बी के साथ शैल हैव आता है, अन्य कर्ताओं के साथ विल हैव। तो विल हैव का Passive Voice में होगा विल हैव बीन। वर्ब की थर्ड फॉर्म पहले से ही है और आई कर्म के स्थान पर जाएगा तो लिख देंगे बाय मी, और बाय टुमारो ये सेम टू सेम आ जाएगा। तो क्या होगा, the work will have been completed by me by tomorrow. By tomorrow का मतलब कल तक। इसके बाद देखते हैं दूसरा, the servant will have brought the vegetables before I remind him. Subject देखिए इसमें क्या है, ये द वेजिटेबल्स ये सब्जेक्ट बनेगा, विल हैव का हो जाएगा will have been, brought third form ही है, ब्रिंग मीन्स होता लाना, ये थर्ड फॉर्म है ब्रॉट। सर्वेंट को बाई से जोड़ के लिख देंगे बाई द सर्वेंट, और बिफोर आई रिमाइंड हिम ये एज इट इज़ लिखा रहेगा। बिफोर आफ्टर के बाद जो भी पोर्शन होता है उसे एज इट इज़ रख देते हैं। एज इट इज़ मतलब ज्यों का त्यों रख देंगे। तीसरा है he will have invited us before the programme starts. तो देखिए इसमें ऑब्जेक्ट है अस, सब्जेक्ट बनेगा वी, ही के अनुसार था विल हैव तो वी के अनुसार हो जाएगा शैल हैव, और shall have been Passive Voice में इनवाइटेड थर्ड फॉर्म ही है, ही को कर देंगे बाई से जोड़कर तो हो जाएगा बाई हिम, और बिफोर द प्रोग्राम स्टार्ट्स ये एज इट इज़ रहेगा। तीसरे के बाद देखते हैं चौथा, she will not have written the report before we suggest her. तो she will not have written the report, the report बनेगा सब्जेक्ट, विल नॉट हैव का हो जाएगा will not have been, written ये सेम टू सेम रहेगा, और सी को बाई से जोड़ के लिख देंगे बाई हर, और बिफोर वी सजेस्ट हर ये एज इट इज़ रख देंगे। The report will not have been written by her before we suggest her. पांचवा देखते हैं, पांचवा और छठवां।
He will have revise the course before the examination starts. तो द कोर्स बनेगा सब्जेक्ट और द कोर्स के अनुसार विल हैव और विल हैव का Passive Voice में होगा will have been revised third form. उसके बाद ही को बाई से जोड़ के लिखेंगे बाई हिम, और बिफोर द एग्जामिनेशन स्टार्ट्स ये सेम टू सेम रहेगा। छठवां देखते हैं, will the carpenter have repaired the furniture before we get up. अब देखिए इसमें ये है कर्ता, विल और हैव के बीच में यानी कि सहायक क्रिया के बीच में लिखा हुआ है, कर्म ये है। तो देखिए ये फर्नीचर कर्ता बनेगा तो विल और हैव के बीच में ही लगेगा, विल द फर्नीचर, और उसके बाद हैव और Passive Voice में कन्वर्ट होगा तो सहायक क्रिया हो जाएगी विल हैव बीन। तो will the furniture have been यानी कि कर्ता आएगा विल के बाद, रिपेयर्ड सेम टू सेम, और द कारपेंटर इसे बाई से जोड़ के लिख देंगे तो हो जाएगा by the carpenter before get before we get up, ये सेम टू सेम। अब देखते हैं सातवां, सातवां देखते हैं क्या है, who will have beaten the boys. तो हु देखिए इसको, हु कर्ता कारक है, कर्ता को कर्म बनाते हैं, हु का कर्म कारक होता है हुम, और कर्ता को जब कर्म बनाते हैं तो बाई से जोड़कर लिखते हैं तो लिख देंगे बाई हुम। विल हैव का होता है विल हैव बीन, तो विल, अब ये बॉयज़ का कर्ता बनेगा द बॉयज़ और हैव का हो जाएगा have been, will the boys have been beaten, third form लिखी है पहले से। आठवां, she will have insulted the poor, the poor subject बनेगा, विल हैव का will have been, insulted same to same, she का हो जाएगा by her, the poor will have been insulted by her. नौवां, you will not have sold the house, the house बनेगा सब्जेक्ट, विल नॉट हैव का will not have been, sold क्रिया की थर्ड फॉर्म लगी है, सेल की थर्ड फॉर्म सोल्ड, और यू को बाई से जोड़ेंगे बाई यू। लास्ट है दसवां, the farmers will have ploughed the fields. इसे आप स्वयं Passive Voice में कन्वर्ट करके और वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखी लिखिए, यदि आपका आंसर सही होगा तो मैं इसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो अगर आपको पसंद आता है इसे लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।